हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग? अगर आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है तो फटाफट बताइए, रिस्पॉन्ड कीजिए। अपन फटाक से आपका आज का टेस्ट शुरू कर देते हैं। आ गए हैं स्टूडेंट्स, अमित जी आ गए हैं, मनीषा जी आ गई हैं, जहीर जी आ गए हैं। आवाज़ गाइस अगर बिल्कुल क्लियर आ रही है तो फटाक से बताओ, अपन तुरंत शुरू करते हैं Current Affairs के अपने इस टेस्ट को। अकीरा जी आ गए हैं, आ रही है, जहीर जी ने बता दिया आ रही है, तो फटाक से टेस्ट को शुरू कर देते हैं। तो देखिए गाइस, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि एक तरफ इंग्लिश में क्वेश्चन लिखा रहता है, दूसरी तरफ हिंदी में क्वेश्चन लिखा रहता है। और ये पूरे जो क्वेश्चंस मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ ये ऑलरेडी Current Affairs के लेक्चर्स में अपन पढ़ चुके हैं। प्रीवियस दो तीन लेक्चर्स में पूरे टॉपिक्स अपन कवर कर चुके हैं। तो रेगुलर बेसिस पर ये आपके आपका टेस्ट होता है आपकी प्रैक्टिस के लिए कि आप Current Affairs के लेक्चर फॉलो अप कर रहे हैं और उसके बाद उसकी प्रॉपर तरीके से रिवीजन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, उसकी टेस्ट अपन यहीं पर हर दो तीन दिन में लेते हैं। और हफ्ते में तीन दिन ये आपको टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है, ट्यूसडे, थर्सडे और संडे रात में नौ बजे। आ गया स्टूडेंट का आंसर भी आना शुरू हो गया। तो देखो पहले क्वेश्चन में मकर संक्रांति की बात की जा रही है। मकर संक्रांति एक ऐसा फेस्टिवल है जो कि हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग हमें देखने को मिलता है और सोलार साइकिल्स के अकॉर्डिंग ये मनाया जाता है। और पहला दिन ये हम लोग को देखने को मिलता है जिस समय सूर्य जो है वो मकर यानी कि कैप्रिकॉन से वापसी लेता है और इस समय विंटर सोलिस्टिस का एंड हमें नजर आता है। तो आपसे इनकरेक्ट पूछा गया था, गलत पूछा गया था और दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, इसलिए करेक्ट आंसर होगा डी। और पहले का डी दिया है सबसे पहले जहीर जी ने, फिर दिया है प्रीति जी ने और फिर दिया है अक्की जी ने, अकी जी और फिर अमित जी ने। अकी जी देखिए आपको क्वेश्चन नंबर पहले लिखना है, उसके बाद फिर ऑप्शन लिखना है, जैसे कि दूसरे स्टूडेंट्स लिख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पोलार वॉर्टेक्स से रिलेटेड है आपके सामने। पोलार वॉर्टेक्स से रिलेटेड वर्लिंग कोन ये हमें देखने को मिलता है। बेसिकली एक प्रकार का तूफान टाइप का ये हम लोग को नजर आता है, ऊपर नॉर्थ पोल के पास ये हम लोग को नजर आता है, देखने को मिलता है। गर्मियों आ, सर्दियों के समय पे ये काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है और पोलार वॉर्टेक्स आयोनोस्फीयर पर हमें देखने को मिलता है। बताइए जरा फटाफट क्या होगा करेक्ट आंसर सेकंड का। अगेन इसमें भी आपसे इनकरेक्ट पूछा गया है, गलत स्टेटमेंट पूछा गया है। दोनों ही स्टेटमेंट गाइस मतलब सही नहीं है, एक स्टेटमेंट इनमें से गलत है और स्ट्रेटोस्फीयर है ना कि यह आयोनोस्फीयर। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका बी होगा, two only. Correct answer is B, two only. और सबसे पहले बी दिया है सेकंड का सबसे पहले बी दिया है प्रीति जी ने और उसके बाद फिर दिया है अमित जी ने। सभी लोग सी क्यों लिख रहे हैं? यहां पर बकायदा बताया हुआ था कि स्ट्रेटोस्फीयर पर यह पोलार वॉर्टेक्स हमें देखने को मिलता है, ना कि आयोनोस्फीयर पे। और आपसे गलत पूछा गया है तो दोनों ही गलत थोड़ा है, एक ही गलत है। पहला वाला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हम लोग को नजर आता है कि विंटर के समय पे ये सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट होता है। क्यों स्ट्रॉन्गेस्ट होता है? क्योंकि ये विंटर मतलब आर्टिक रीजन से आने वाली ठंडी हवा को रोकता है। बट जब ये वीक हो जाता है तब उस समय नीचे अमेरिका की तरफ और यूरोप की तरफ जो है वो काफी तेज ठंडी हो जाती है, जो कि अभी अनुमान लगाया जा रहा है कि ये वीक हो रहा है, राइट। तो इसके बारे में पूरा डिटेल में आपको पोलार वॉर्टेक्स टॉपिक को पढ़ाए हुए और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है पोलार वॉर्टेक्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन आपके सामने है, लेक छाद से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। जल्दी बताइए लेक चाड के बारे में, क्या ये लेक अफ्रीका में है और क्या चाड बेसिन की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी लेक ये हमें नजर आती है? आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, जल्दी बताइए फटाफट। थर्ड का गाइस करेक्ट स्टेटमेंट है, नहीं नहीं करेक्ट स्टेटमेंट दूसरा वाला होगा, मतलब पहला वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है, सॉरी पहला वाला स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है, आपसे करेक्ट पूछा गया है। और छाड मतलब वेस्ट अफ्रीका की और इवन अफ्रीका की सबसे बड़ी लेक के तौर पर ये हमें नजर आती है छाड बेसिन के अंदर, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तीसरे का करेक्ट आंसर है ए, और तीसरे का करेक्ट आंसर ए सबसे पहले किसने दिया है? महक जी ने सबसे पहले दिया है थर्ड का ए, और उसके बाद प्रीति जी ने दिया है, और फिर लिखा है हिमांशु जी ने थर्ड का ए। फोर्थ क्वेश्चन गाइस आपके सामने जांस्कर रेंज से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो क्या जांस्कर रेंज हम लोग को लद्दाख में देखने को मिलती है और क्या तीथीस हिमालय की ये पार्ट के तौर पर हम लोग को नजर आती है? जल्दी बताइए। फोर्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो गाइस फोर्थ क्वेश्चन में दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। फोर्थ का करेक्ट आंसर है सी, और फोर्थ का सी सबसे पहले महक जी ने दिया है, फिर प्रीति जी ने, फिर फैजल जी ने, फोर्थ का C. Very good. Fifth question guys आपके सामने श्योक नदी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। श्योक नदी नुब्रा नदी के साथ मिलती है और एक बहुत बड़ी वैली क्रिएट करती है, और लद्दाख और काराकोरम रेंज को ये वैली सेपरेट करती है। और श्योक नदी क्या ब्रह्मपुत्रा नदी की ट्रिब्यूटरी है? बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर फिफ्थ क्वेश्चन का, फटाफट बताइए। आपसे यहां पर इनकरेक्ट पूछा गया, गलत स्टेटमेंट पूछा गया है, दूसरा गलत है इसलिए दूसरा करेक्ट होगा। और गलत क्यों है? क्योंकि इंडस नदी की ट्रिब्यूटरी सहायक नदी के तौर पर यह हमें देखने को मिलती है श्योक नदी, राइट। तो इनकरेक्ट पूछा गया। पांचवे का करेक्ट आंसर है बी, और पांचवे का बी किसने लिखा है? महक जी ने सबसे पहले दिया है, फिर प्रीति जी ने दिया है, फिर अमित जी ने दिया है, पांचवे का बी। छठा क्वेश्चन गाइस आपके सामने, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम के तौर पर यह हमें देखने को मिलती है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। इसका मेन मकसद क्या है कि किसानों के ऊपर प्रीमियम का बर्डन रिड्यूस करना, इंश्योरेंस प्रीमियम का बर्डन रिड्यूस करना और इंश्योर करना कि जल्दी से जल्दी फार्मर्स को क्लेम मिल सके। यानी कि अगर कभी नुकसान होता है, क्रॉप फेलियर कभी होता है, तो किसानों को जल्दी से जल्दी क्लेम मिल सके, राइट। इसके अलावा हम लोग को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना थ्री पॉइंट ओ में देखने को मिला है कि केंद्र के ऊपर लिमिट लगाई गई है। अब केंद्र जो है पैंतीस परसेंट तक अनइरिगेटेड एरियाज पर ही प्रीमियम देगी और इरिगेटेड एरियाज में पच्चीस परसेंट तक ही अपने प्रीमियम का कंट्रीब्यूट करेगी। तो क्या होगा छठे का करेक्ट आंसर? सभी लोग सी लिख रहे हैं क्योंकि उन्होंने डेटा ध्यान से नहीं पढ़ा है। तीस परसेंट तक प्रीमियम रखा गया है अनइरिगेटेड एरियाज में और पच्चीस परसेंट तक इरिगेटेड एरियाज में रखा गया है। तो ये थोड़ा सा आप लोग को स्पेशली स्टेट civil services की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो डेटा आपको अच्छे से पता होना चाहिए, राइट। UPSC उतना डेटा में फोकस नहीं करती, बट फिर भी ध्यान रखो, राइट। सिक्स्थ का ए होगा करेक्ट, वन ओनली, और सिक्स्थ का ए सबसे पहले लिखा है प्रीति जी ने, और फिर सिक्स्थ का ए लिखा है जहीर जी ने, और फिर सिक्स्थ का फिर सभी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो गए क्योंकि डेटा पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया। कोई बात नहीं, अगली बार से ध्यान रखना और इस चीज को याद रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, मोबाइल फोन को साइलेंट कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है खादी प्राकृतिक पेंट, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये तो। खादी प्राकृतिक पेंट, क्या इसको Khadi and village industries commission के द्वारा, के वी आई सी के द्वारा डेवलप किया गया है? गाय का गोबर क्या इसमें मेन इंग्रेडिएंट है? क्या ये काउ डंग से, गाय के गोबर से बना है क्या ये पेंट? और क्या इसको B I S, bureau of Indian standard का सर्टिफिकेशन मिला हुआ है? बताइए। सेवेंथ का तो सभी ने करेक्ट आंसर लिख दिया है, सभी को पता है दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। सेवेंथ का सी सबसे पहले प्रीति जी ने दिया है, फिर दिया है राकेश जी ने, फिर दिया है महक जी ने, सेवेंथ का सी। अब गाइस एट्थ क्वेश्चन आपके सामने तेजस का है। तेजस का क्वेश्चन है आठवां। तेजस सबसे छोटा और सबसे lightest multi role supersonic fighter aircraft है क्या हमारे इंडियन एयरफोर्स का? और क्या इसको डी आर डी ओ के द्वारा बनाया गया है? करेक्ट स्टेटमेंट बताइए, जल्दी बताइए। आठवें का गाइस करेक्ट होगा पहला वाला, H A L Hindustan Aeronautics Limited के द्वारा इसको बनाया गया है, ना कि डी आर डी ओ के द्वारा। याद रखिएगा, काफी सारे स्टूडेंट इसमें उलझ गए हैं। एट्थ का ए सबसे पहले दिया है, एट्थ का ए राकेश जी ने, और फिर दिया है निखिल जी ने, फिर दिया है फैजल जी ने। Ninth question guys, urban local body से रिलेटेड ये क्वेश्चन है आपके सामने।
जो रिफॉर्म लाया जा रहा है अर्बन लोकल बॉडीज में, शहरी स्थानीय निकायों में, ये जो रिफॉर्म जो लाया जा रहा है, सुधार जो इसमें किया जा रहा है, वो किस पर्पस के लिए किया जा रहा है कि अर्बन लोकल बॉडीज में फाइनेंशियल मदद मिल सके, जिसके चलते वो बेटर हेल्थ और सैनिटेशन सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड करा सके राज्य में। इसके अलावा मणिपुर के मणिपुर जो है उसने ज्वाइन कर लिया है आंध्र प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना को, और मणिपुर चौथी स्टेट बन गई है जिसने यू एल बी में रिफॉर्म अपना सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया है। बताइए क्या होगा नाइन्थ का करेक्ट? और नाइन्थ का करेक्ट होगा पहला वाला ही, क्योंकि यहां पर मध्य प्रदेश है ना कि राजस्थान। आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और तेलंगाना, और उसके बाद अब मणिपुर, इन चार राज्यों ने कंप्लीट कर दिया है यू एल बी रिफॉर्म्स को। तो नाइन्थ का क्या होगा? ए होगा करेक्ट। और नाइन्थ का ए देखते हैं किसने लिखा है। सबसे पहले दिया है नाइन्थ का ए हिमांशु जी ने, फिर निखिल जी ने दिया है, फिर मनीषा जी ने दिया है नाइन्थ का ए। अब guys tenth question, Colab CAD software से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। क्या इसका उपयोग किया जाता है थ्री डी और टू डी ड्राइंग्स को बनाने के लिए, थ्री डी डिजाइन बनाने के लिए और टू डी ड्राइंग को बनाने के लिए, अलग अलग प्रकार की प्रैक्टिकल असाइनमेंट्स में क्या इसका उपयोग किया जाएगा? और एन आई सी के द्वारा क्या इस सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया गया है? बताइए जल्दी से क्या होगा इसका करेक्ट आंसर टेंथ क्वेश्चन का। हम्म डी होगा, डी होगा क्या? नहीं होगा डी, सेकंड वाला होगा, क्योंकि एन आई सी और सी बी एस ई ने मिलकर इसको लॉन्च किया है। आपसे इनकरेक्ट पूछा गया था, बी होगा इसका करेक्ट आंसर दसवें का। और दसवें का बी किसने आइडेंटिफाई कर लिया है सबसे पहले? कंचन जी ने सबसे पहले टेंथ का बी लिखा है, फिर कुलदीप जी ने लिखा है और फिर लिखा है आकांक्षा जी ने टेंथ का बी। अब इलेवेंथ क्वेश्चन आपके सामने, मील वॉर्म से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन दिखने में अच्छा है बट महसूस करने में काफी खराब है। आप सभी जानते हैं, अगर क्लास अटेंड करी होगी आपने तो मील वॉर्म के बारे में। तो मील वॉर्म एक हम लोग को प्रजाति देखने को मिलती है कीड़े की। मील वॉर्म एक स्पीसीज है, लार्वल फॉर्म में ये हम लोग को नजर आती है। मील वॉर्म बीटल टेनिब्रियो मॉलिटोर एक स्पीसीज है डार्कलिंग बीटल की। और क्या अब ये यूरोप की प्लेट्स में देखने को मिलेगी आने वाले समय में? क्या इस क्या यूरोप ने इसको एक ह्यूमन फूड के द्वारा डिक्लेयर कर दिया गया है, पहले इंसेक्ट को, पहले कीड़े को ह्यूमन फूड के द्वारा? तो हाँ, ये दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। इलेवेंथ का सी, और सभी स्टूडेंट्स ने करेक्ट आंसर दिया है। राकेश जी ने सबसे पहले, फिर प्रीति जी ने, फिर कंचन जी ने। अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ट्वेल्थ है, एन I F का क्वेश्चन है, नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन। क्या फरवरी दो हज़ार में इसको सेटअप किया गया था, सन दो हज़ार में, वडोदरा गुजरात में।
और इंडिया का ये नेशनल इनिशिएटिव है कि हमारी जो टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन जो है उसको हमें स्ट्रेंथन करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेशन हमारी कंट्री में हो, और ट्रेडिशनल नॉलेज के उपयोग से, हमारे जो ट्रेडिशनल जो नॉलेज है उसके उपयोग से नए नए इनोवेट इनोवेशन हम लोग करें। तो क्या इस पर एन आई सी काम करती है? तो हाँ, इसी पर सेकंड वाले पर एन आई सी काम करती है और सेकंड वाला करेक्ट है, पहला इनकरेक्ट है। अहमदाबाद में इसको सेटअप किया गया था, एन आई एफ को, सॉरी एन आई एफ को। ट्वेल्थ का करेक्ट है बी, और ट्वेल्थ का बी किसने लिखा है? सबसे पहले नीतू सिंह जी ने ट्वेल्थ का बी सबसे पहले दिया है, उसके बाद फिर राकेश जी ने दिया है, फिर जहीर जी ने लिखा है ट्वेल्थ का बी। अब नेक्स्ट थर्टींथ क्वेश्चन गाइस आपके सामने है। हमने हिमाचल प्रदेश के अंदर बात करी थी कि हिमाचल प्रदेश के जो जंगल हैं वहां पर क्यों इतनी ज्यादा आग लगती है, तो उसी से रिलेटेड, वाइल्ड फायर से रिलेटेड ये टॉपिक है, वाइल्ड फॉरेस्ट फायर से रिलेटेड। तो गर्मियों में फॉरेस्ट फायर फ्रीक्वेंटली हमें देखने को मिलती है लो और मिडिल हिल्स में हिमाचल प्रदेश के अंदर, जहां पर चीर पाइन बहुत ही कॉमनली पाए जाते हैं। और पोस्ट मानसून सीजन, मानसून के बाद और विंटर्स में फॉरेस्ट फायर जो है वो हायर एरियाज पर, ऊंचाई वाले एरिया पर हमें देखने को मिलती है, जहां पर ग्रासलैंड्स हम लोग को नजर आते हैं। थर्टींथ का करेक्ट आपसे पूछा गया है और थर्टींथ में दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। थर्टींथ का होगा सी। सबसे पहले थर्टींथ का सी किसने लिखा है? अमित जी ने सबसे पहले दिया है, फिर प्रीति जी ने दिया है, फिर दिया है आकांक्षा जी ने। थर्टींथ का सी। अब गाइस फोर्टींथ क्वेश्चन आपके सामने, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही शानदार क्वेश्चन। नाइन एम एम की मशीन पिस्टल हम लोगों ने बना ली है, इंडिया में ही बनाई गई है, और डी आर डी ओ के द्वारा क्या इसे बनाया गया है, इसका क्या upper receiver aircraft grade aluminium से और इसका लोअर रिसीवर कार्बन फाइबर से बना है क्या? बताइए करेक्ट स्टेटमेंट फोर्टींथ का। बहुत बढ़िया, फोर्टींथ का करेक्ट स्टेटमेंट है बी, दूसरा वाला। डी आर डी ओ और इंडियन आर्मी ने मिलकर इसको बनाया है। स्टूडेंट्स यहां पर कंफ्यूज हो गए हैं और स्टूडेंट्स ने फोर्टींथ का बी सबसे पहले किसने दिया है देख लेते हैं। जहीर जी ने सबसे पहले आइडेंटिफाई करके करेक्ट लिखा, उसके बाद फिर विक्रांत जी ने, और फोर्टींथ का बी विक्रांत जी ने दो बार क्यों लिख दिया, फिर फोर्टींथ का बी लिखा है नीतू सिंह जी ने। बहुत ही बढ़िया। अब फिफ्टींथ क्वेश्चन आपके सामने, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो क्या ये एक फ्लैगशिप स्कीम है, प्रमुख योजना है क्या ये एम एस डी ई की, ministry of skill development and entrepreneurship की?
और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना थ्री पॉइंट ओ जो है वो फोकस कर रही है न्यू एज और कोविड रिलेटेड स्किल्स में। न्यू एज यानी कि नया युग, आज की रेट में जिस प्रकार की स्किल्स की रिक्वायरमेंट है क्या उस पर फोकस कर रही है क्या? और आपसे करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। फिफ्टींथ का सी होगा। आपकी यहां पर प्रैक्टिस हो रही है, आपको दोनों का पता होना चाहिए, दोनों का पता होना चाहिए। अमित जी ओनली डी आर डी ओ मैं लिख सकता था, बट मैं चाह रहा था कि मेरे स्टूडेंट को दोनों का पता रहे। तो यहां पर प्रैक्टिस चल रही है बिल्कुल एक्यूरेसी की, जब भी तो आप एग्जाम में बेहतरीन करके आओगे स्कोर। और फिफ्टींथ का सी किसने लिखा है सबसे पहले? जहीर जी ने सबसे पहले दिया है फिफ्टींथ का सी, फिर प्रीति जी ने दिया है, फिर राकेश जी ने दिया है फिफ्टींथ का सी। नहीं नहीं विक्रांत जी, दो टाइम, अगर आप एक टाइम भी लिखेंगे और मेरी स्क्रीन पे अगर आपका पहले शो करेगा तो मैं बिल्कुल आपका नाम लूंगा, उसकी टेंशन मत लो। और अपने पास पेन और पेपर लेकर बैठो, जितने आपके करेक्ट हो रहे हैं पेपर पे मार्क करते चलो। एंड में आपके टोटल क्वेश्चन में से कितने करेक्ट हुए हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो उससे आपको पता लगेगा कि आप कितने फोकस तरीके से Current Affairs को देख रहे हैं। अभी एक स्टूडेंट का मैसेज आया है सी सेट का, उन्होंने रिमेनिंग अमाउंट पे कर दिया है। कोई बात नहीं स्टूडेंट, अभी मैं आपको रिप्लाई करूंगा थोड़ी देर बाद क्लास के बाद, बट अगर आप सुन रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि पूरा मटेरियल आपको ड्राइव पे प्रोवाइड किया जाता है, गूगल ड्राइव, ईमेल आपको दे दूंगा मैं, ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आपके पास ईमेल आ जाएगा, पूरी जानकारी आपको वहां पर मिल जाएगी। चलो अभी क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। सितंबर ट्वेंटी एटीन में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन फोर नाइंटी सेवन को स्ट्रक डाउन कर दिया था, I P C के सेक्शन फोर नाइंटी सेवन को, जिसमें अडल्ट्री एक पनिशेबल ऑफेंस हुआ करती थी मेन के लिए, तो उसको हटा दिया गया था। और ये सेक्शन जो है वो किसके अगेंस्ट था, किस पर्टिकुलर हमारे आर्टिकल्स के अगेंस्ट था, बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। सिक्सटीन्थ का, सिक्सटीन्थ का स्टूडेंट्स लिख रहा है वन एंड थ्री, और वन एंड थ्री ही बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Right to life and personal liberty article twenty one और right to equality article fourteen, इसके अगेंस्ट हम लोग को देखने को मिला था, तो that's why इसको स्टक डाउन कर दिया गया था सिक्सटीन्थ क्वेश्चन को। तो सिक्सटीन्थ का क्या होगा, सी होगा। और सिक्सटीन्थ का सी किसने लिखा है, जहीर जी ने सबसे पहले, उसके बाद फिर आजाद जी ने सबसे पहले, और फिर लिखा है अमित जी ने सिक्सटीन्थ का सी। सेवनटीन्थ क्वेश्चन के वी आई सी से related, Khadi and village industries commission से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्या ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्या इसका फोकस है कि सेलेबल आर्टिकल जो है वो प्रोवाइड कराना, मतलब इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव है कि गांव में से वेरियस यानी कि रूरल एरियाज में लोग बाग जो है वो वेरियस चीज़ों को बनाए, प्रोडक्ट्स वगैरह को, और उसको बेचा जा सके जिससे कि उनको इनकम जनरेट हो। सोशल ऑब्जेक्टिव इसका है कि एम्प्लॉयमेंट रूरल एरियाज पे प्रोवाइड कराना। क्या होगा बताइए इसका करेक्ट आंसर सेवनटीन्थ क्वेश्चन का।
सेवनटीन का सी मत लिखो, सी नहीं होगा ना करेक्ट। सेवनटीन का सी बिल्कुल करेक्ट नहीं होगा, डी होगा, ऑल the above होगा। तीनों ही सही है। स्टैट्यूटरी बॉडी है, इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव इसका क्या है, saleable article, saleable products provide कराना, सेल वगैरह हो सके। सोशल ऑब्जेक्टिव क्या है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करना। तो तीनों ही इसके करेक्ट होंगे और इसका करेक्ट आंसर होगा डी। सेवनटीन का डी किसने सबसे पहले दिया है? सेवनटीन का डी दिया है सबसे पहले निखिल जी ने, और फिर दिया है कंचन जी ने, और फिर दिया है राकेश जी ने। और गाइज ये था आपका आज का लास्ट क्वेश्चन, और लाइक का बटन जरूर हिट करके जाइएगा। आपका स्कोर लिखिए, आपने टोटल सेवनटीन में से कितना स्कोर किया है। ठीक है, अब साइन ऑफ करें, कोई कुछ चीज़ पूछनी तो नहीं है। और बाकी बहुत ही जल्दी हिस्ट्री का कोर्स आने वाला है आप लोगों के लिए। जैसे सी सेट में आपको बेहतरीन तरीके से चीज़ें पढ़ाई जा रही है, वैसे ही अब हिस्ट्री में भी आपको बहुत बेहतरीन तरीके से चीज़ें पूरी ए टू जेड कवर कराई जाएगी। कृति जी सोशियोलॉजी के लिए अभी कर रहे हैं, अभी कोशिश चल रही है सोशियोलॉजी के लिए। अरे एक्चुअली बताऊँ क्या होता है, प्रोफेशनल को जो अपन बुलवाते हैं तो उनमें थोड़ा सी फीस ज़्यादा रहती है, आप समझदार हैं, समझते होंगे तो। और अपन को चाहिए कि अपने स्टूडेंट्स को अफोर्डेबल फीस में यहाँ पर चीज़ों को लॉन्च करें। अब क्या है कि पर स्टूडेंट से मतलब जो बात हो रही है सोशियोलॉजी ऑप्शनल की, मैं आपको एग्जैक्टली बताऊँ तो चालीस हज़ार से साठ हज़ार रुपये की पर स्टूडेंट की फ़ीस होती है, और उतना तो अपन लाएंगे ही नहीं किसी हालत में, आप जानते हैं, क्योंकि मुझे चाहिए कि मेरे सभी स्टूडेंट्स को अफोर्डेबल प्राइस में जो है वो यहाँ पर मिले चीज़ें। Six A M six A M six A M नहीं, फोर थर्टी ए एम पे दे दूंगा मैं आपको, फोर थर्टी ए एम पे कल मिल जाएगा आपको lecture, don't worry about it. अभी थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई थी टाइमिंग वगैरह की, बिल्कुल टाइम पे मिलेगा आपको, टेंशन मत लो। ठीक है, चलो अब साइन ऑफ कर रहा हूँ, मिलेंगे अपन अब अगले लाइव क्विज में और कल के लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।